बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज मैं Exercise 6.2 का क्वेश्चन नंबर 3 स्टार्ट करती हूँ। क्वेश्चन नंबर 3 की स्टेटमेंट है, if the fifth term of an AP is 16 and the twentieth term is 46, what is its twelfth term. तो क्वेश्चन की स्टेटमेंट में कहा गया है कि हमारे पास जो एक अरिथमेटिक प्रोग्रेशन है जिसकी जो हमारे पास फिफ्थ टर्म है वो क्या है, 16 है, और जो उसकी ट्वेंटियथ टर्म है वो क्या है, 46 है। ठीक है, और हमने फाइंड क्या करना है, हमने उसकी ट्वेल्थ टर्म फाइंड करनी है। अब क्योंकि एपी में है तो उनका कॉमन डिफरेंस सेम होगा। तो देखें, सबसे पहले मैं लिखती हूँ given that, given that fifth term क्या है हमारे पास, 16 है, तो ए फाइव मेरे पास क्या आ गया, 16 आ गया। और उसके बाद वो कहते हैं ट्वेंटियथ टर्म क्या है, 46 है, तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ A twenty is equal to forty six. Clear. Find क्या करना है हमने, उसकी ट्वेल्थ टर्म फाइंड करनी है, ए ट्वेल्व। अब मैं यहाँ पे लिखती हूँ एंथ टर्म का फॉर्मूला फॉर ए पी, तो वो हमारे पास है A N is equal to A one plus N minus one into D. अब मुझे क्योंकि ट्वेल्थ टर्म फाइंड करनी है तो हमारे पास जो एन है वो क्या है, 12 है, तो हमारे पास एन तो गिवन है लेकिन फर्स्ट टर्म भी नहीं है हमारे पास और डी भी नहीं है। ठीक है, तो हमने फर्स्ट टर्म भी फाइंड करनी है और डी भी। ठीक है, तो इसके लिए देखें, अगर मैं लिखूं फिफ्थ टर्म गिवन है ना, तो मैं इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग लिखती हूँ ए फाइव, क्योंकि एन यहाँ पे क्या है, 5 है, plus sorry is equal A one plus N कितना है, five minus one into D. तो ए फाइव किसके बराबर है, 16 के, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ 16, this is equal to A one plus four D, इसको मैं कह देती हूँ 1। अब नेक्स्ट हमें कौन सी टर्म गिवन है, 20, मीन्स हमारे पास एन क्या है, 20 है, तो इसी फॉर्मूले में मैं एन की जगह 20 पुट कर देती हूँ। So A twenty is equal to A one plus twenty minus one into D, तो ये आ गया A twenty is equal to A one plus nineteen D. अब ए ट्वेंटी हमारे पास इक्वल किसके है, 46 के, तो मैं इसकी जगह वैल्यू पुट कर देती हूँ forty six is equal to A one plus nineteen D. ये मेरे पास आ गई इक्वेशन नंबर 2। क्योंकि मुझे यहाँ पे फाइंड क्या करनी है, ट्वेल्थ टर्म, उसके लिए मुझे डी और ए वन की वैल्यू फाइंड करनी है, तो मैं इक्वेशन नंबर 1 और इक्वेशन नंबर 2 को सॉल्व करती हूँ। Now subtract कर देंगे 2 और 1 इक्वेशन को। First implies means first equation लिख रही हूँ और यहाँ पे मैं 2 इक्वेशन लिख रही हूँ। फर्स्ट इक्वेशन क्या है मेरे पास, 16 is equal to A one plus four D, और इक्वेशन नंबर 2 क्या है हमारे पास, forty six is equal to A one plus nineteen D.
इन दोनों के साथ पॉजिटिव साइन है, सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो साइन चेंज कर देंगे, नेगेटिव नेगेटिव और यहाँ पे भी negative sign, plus minus minus, ये कैंसिल हो गया। तो यहाँ पे देखिए 16 और माइनस क्या है 46, तो यहाँ पे हमारे पास आंसर आ गया 30। अब क्योंकि ग्रेटर वैल्यू के साथ क्या नेगेटिव का साइन है तो इसके साथ नेगेटिव साइन आ गया, दिस इज इक्वल टू, अब यहाँ पे प्लस फोर माइनस नाइनटीन, ये हमारे पास क्या आ गया फिफ्टीन डी। अब ग्रेटर वैल्यू क्या है हमारे पास 19 है, तो 19 के साथ कौन सा साइन है नेगेटिव, तो इसके साथ भी नेगेटिव, नेगेटिव से negative cancel, fifteen d is equal to thirty. मैंने लेफ्ट और राइट हैंड साइड्स क्या की हैं, इंटरचेंज कर दी हैं। So this implies d is equal to thirty divided by fifteen, fifteen two ज़ार thirty, so this implies d is equal to two. यहाँ से हमारे पास क्या आ गई डी की वैल्यू। अब नेक्स्ट हमने फाइंड करनी है ए वन की वैल्यू, तो आपकी अपनी मर्ज़ी, आप इसको इक्वेशन नंबर वन या फिर इक्वेशन नंबर टू में वैल्यू पुट कर दें। तो मैं इक्वेशन नंबर वन में डी की वैल्यू पुट कर देती हूँ। Putting value of d in one, putting d is equal to two in one, ठीक है। तो वन क्या है sixteen is equal to a one, sixteen is equal to a one plus four into d, d की जगह टू पुट कर दिया, फोर टू ज़ार एट। अब यहाँ पे पॉजिटिव साइन है, अगर मैं इसको लेफ्ट साइड ले आऊँ क्या आ जाएगा नेगेटिव साइन, तो यहाँ से मेरे पास आ गया this implies a one is equal to sixteen minus eight is equal to eight. अब मेरे पास ए वन भी आ गई, मतलब कि फर्स्ट टर्म भी आ गई, उसके बाद कॉमन डिफरेंस भी आ गया। तो जो हमारा बेसिक पर्पस था वो क्या था, ट्वेल्थ टर्म फाइंड करना। अब ये जो मैंने एंथ टर्म फार्मूला लिखा है दोबारा लिखती हूँ, a n is equal to a one plus n minus one into d. मुझे कौन सी टर्म फाइंड करनी है ट्वेल्थ, तो मैं एन की जगह ट्वेल्व लिख देती हूँ, a twelve is equal to a one plus twelve minus one into d. अब यहाँ पे ए वन और डी की वैल्यू पुट कर देते हैं, a twelve is equal to a one कितना है मेरे पास eight plus twelve minus one eleven और डी क्या है टू, एट प्लस ट्वेंटी टू, तो यहाँ से आ गया a twelve is equal to thirty. ये हमारे पास था question number three, hope so. Next अब मैं क्वेश्चन नंबर फाइव स्टार्ट करती हूँ। Find the eighteenth term of the A P if its six term is nineteen and the ninth term is thirty one. तो एक अरिथमेटिक प्रोग्रेशन है जिसकी हमें सिक्स टर्म गिवन है वो नाइनटीन है और उसकी नाइन्थ टर्म क्या है थर्टी वन है, तो हमने उसकी एटीन्थ टर्म फाइंड करनी है। सबसे पहले मैं लिखती हूँ given that, given that हमारे पास जो सिक्स टर्म है ए सिक्स, वो क्या है हमारे पास नाइनटीन, ठीक है। और उसके बाद जो नाइन्थ टर्म है ए नाइन, वो क्या है हमारे पास थर्टी वन है। और फाइंड आउट क्या करना है हमें, ए एटीन फाइंड करना, ठीक है। तो ये जिस तरह क्वेश्चन नंबर थ्री की है ना, सेम वैसे ही है ये भी। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं लिखती हूँ इसका अरिथमेटिक मीन के, सॉरी अरिथमेटिक प्रोग्रेशन के nth term का formula, A N is equal to A one plus N minus one into D, ठीक है। सिक्स टर्म गिवन है, मतलब कि यहाँ पे एन क्या है मेरे पास सिक्स है, तो मैं यहाँ पे एन को सिक्स पुट कर देती हूँ। ये आ गया A six is equal to A one plus N क्या है six minus one into D. तो यहाँ से A six is equal to A one plus five D. अब ए सिक्स मेरे पास किसके इक्वल है नाइनटीन के, यहाँ पे मैं नाइनटीन पुट कर देती हूँ, nineteen is equal to A one plus five D, इसको मैं कह देती हूँ वन। अब नेक्स्ट हमें नाइन्थ टर्म भी गिवन है, इसका मतलब है यहाँ पे हमारे पास एन क्या है नाइन है, तो यहाँ पे nth term फॉर्मूले में एन की जगह नाइन पुट कर देते हैं। A nine is equal to A one plus N कितना है nine minus one into D, A nine is equal to A one plus eight D. अब यहाँ पे ए नाइन किसके इक्वल है थर्टी वन के, यहाँ पे थर्टी वन पुट कर देते हैं, this is equal to A one plus eight D, इसको मैं कह देती हूँ टू। अब नेक्स्ट स्टूडेंट सिंपल हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। और ये आपकी मर्ज़ी है, आप लोग टू में से वन को सब्ट्रैक्ट करें या वन में से टू को सब्ट्रैक्ट करें, ठीक है। तो मैं टू में से इक्वेशन नंबर वन को सब्ट्रैक्ट करती हूँ। यहाँ पे पहले टू इक्वेशन लिख रहे हैं और फिर equation number one, thirty one is equal to A one plus eight D, और यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन है nineteen is equal to A one plus five D. Positive sign है, इसका भी पॉजिटिव। तो देखें हम लोग सब्ट्रैक्ट करना चाह रहे हैं तो क्या करेंगे, इसका नेगेटिव साइन यहाँ पे नेगेटिव, यहाँ पे भी नेगेटिव, प्लस माइनस माइनस, ये दोनों कैंसिल हो गए। अब यहाँ पे हम लोग सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, थर्टी वन में से नाइनटीन को अगर सब्ट्रैक्ट करें तो आंसर आएगा हमारे पास ट्वेल्व, ठीक है। अब इसके साथ प्लस का साइन है, नाइनटीन के साथ नेगेटिव साइन है, तो बड़ी वैल्यू के साथ पॉजिटिव है, तो यहाँ पे पॉजिटिव साइन आ गया। एट माइनस फाइव ये आ गया थ्री डी, ठीक है। अब डी जो है ट्वेल्व के साथ, सॉरी डी के साथ थ्री मल्टीप्लाई हो रहा है, तो हम लोग उसको डिवाइड कर देते हैं। यहाँ पे आ गया twelve by three is equal to D. So this implies D is equal to four. हमारे पास डी की वैल्यू आ गई। अब नेक्स्ट हमने फाइंड क्या करना है, ए की वैल्यू को, ए वन को, ठीक है। तो ए वन फाइंड करने के लिए हम लोग डी की वैल्यू को इक्वेशन नंबर वन या फिर इक्वेशन नंबर टू में पुट करेंगे। मैं इक्वेशन नंबर वन में पुट कर रही हूँ, आप चाहे तो इक्वेशन टू में कर सकते हैं। Putting D is equal to 4 in equation number 1. तो देखें 1 क्या है, 19 is equal to a one plus five D. D क्या है हमारे पास 4, तो यहाँ पे मैंने 4 पुट कर दिया। 19 is equal to a one plus 20। अब ये 20 है, इसको अगर मैं लेफ्ट साइड ले नेगेटिव साइन आ जाएगा। 19 minus 20 is equal to a one. So this implies a one is equal to negative 1। Negative क्यों आया? क्योंकि 20 के साथ नेगेटिव साइन है और 20 जो है 19 से ग्रेटर है। अब हमारे पास फर्स्ट टर्म भी आ गई, डी भी आ गया। हमने फाइंड क्या करना था, एटीन्थ टर्म। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखूंगी, nth term formula for arithmetic progression, a n is equal to a one plus n minus one into D. हमें एटीन्थ टर्म फाइंड करनी है, तो हमारे पास एन क्या है, 18 के इक्वल है। यहाँ पे एन की जगह 18 is equal to a one plus 18 minus 1 into D. So a eighteen is equal to a one क्या है मेरे पास, नेगेटिव 1 प्लस 17 और डी कितना है, 4 है, ठीक है। 7 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे और उसमें से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं 1, सॉरी 17 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास आ गया a eighteen is equal to negative 1 plus 68। अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ से हमारे पास आ गया a eighteen is equal to 67। तो इसी के साथ ही हमारा क्वेश्चन नंबर 5 कंप्लीट हुआ। होप सो स्टूडेंट्स आपको क्लियर हो गया। अगर आपको मेरा टीचिंग मेथड पसंद आया हो तो वीडियो को कर दे लाइक, चैनल को कर दे subscribe and please share it with your friends. Thanks for watching this video. अल्लाह हाफिज़।